नमस्कार दोस्तों, मैं पृति सिरिवासब। आपने महाबाद के कुछ ऐसी प्रेम कताएं तो सुरी होगी। कुछ तो प्रसीद हैं। और कुछ ऐसी कहानिया हैं जिनके बारे में लोगोंने सुना तक नहीं है। तो जानते हैं उस कहानियों के बारे में इस वीडियो के दुरान। नमबर एक, भगवान श्री किष्ण की 16,108 पत्निया थी जिनके साथ उन्होंने बिभा किया था। लेकिन कहते हैं कि उन्हें जादा दिनों तक इंतिजार करना नहीं पड़ा। राओं पतिजार करना नहीं पड़ा, क्योंकि भगवान श्री किष्ण के लिए। विभा करने के लिए। उन्हें सिर्फ अगला ही जर्म यानि की synergy कूर्ण जनम देना पड़ा लेकिन भगवान श्री किष्ण के साथ उनका विभाह हुआ। लेकिन भगवान शरी कृष्ण इतने सक्तिमान थे कि उन्हें कहते हैं कि वे हैं किसी भी तरह से किसी को भी प्यार कर सकते थे अर्जुन और उलूपी जिसके बारे में आपने सुना नहीं होगा आपने जादता सुना हैं कि अर्जुन की शादी द्रोपती के साथ हुई थी लेकिन द्रोपती के अलावा उलूपी भी उनके प्रेम में पड़ चुकी थी जिन्होंने अपने प्रेम को स्थापिद करने के लिए अर्जुन का अपारंड किया जिस कारण से उन्होंने अरजुन को मनाया और अपने साथ रहने के लिए वंदित किया। हारा की रुखमणी उनसे प्रेम करती थी लेकिन फिर भी उनके परिवार वाले उनके साथ नहीं थे इसलिए भगवान श्रीकिष ने रुखमणी का आपारण किया और उनसे विभा किया नमबर 4 हिंडिवा और भीम की शादी वैसे तो आप सभी जानते हैं कि भीम कुंती के पुत्र थी लेकिन हिंडिवा एक नर्वन्षक थी लेकिन उन्होंने भीम से शादी करने के बार उनकी जिंदगी बदल गई और उनके साथ उनका विभा हो गया भीम और हिंडिवा का एक गटुचकर्ष था जो कि फेह पुत्र की देफार उन्होंने अकेले ही की थी सत्यवती और सांतुनों का विभाव कहते हैं कि शांतुनों सत्यवती की खुश्बू से ज़्यादा प्रभावित हुए थे और उनके खुश्बू का पीछा करते करते नदी के किनारे तक पहुँच गए उन्होंने सत्यवती को नदी के टट पर पाया जहांपर वे नाव में बैटी हुए थी और सांतुनों ने उनसे आगरे किया कि वह नदी पार कराएं और सांतुनों को उन्होंने नदी पार कराएं उसके पश्षात उन्होंने उनसे कहा कि वह उनसे विभा करना चाते हैं तो सत्यवती ने उनसे कहा कि मेरे पिधा की कुछ इच्छाएं हैं जिसके सर्थ पर ही मैं आपसे विभा करूँगी उन्होंने उन सर्थ को पुरा किया और सत्यवती और शांतुलू का विवा हुआ तो ये थी वह प्रेम कहानिया जिनके बारे में कुछ लोगों ने तो सुना है और कुछ लोगों ने नहीं इस वीडियो के दौरान आपको उन कहानियों के बारे में भी पता चलेगा मेरी वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें चत्ता के लिए मैं पिती से विवासब आपसे इजाज़त लेती हूँ